विडियो में लेके आने वाली थी जो हमारा ड्राइंग कमपटेशन चल रहा है उस पर वीडियो लेके आने वाली थी मैंने आप लोगों को कम्मुनिटी पोस्ट भी किया था कि बहुत सारे कंफ्यूजन है जिस पर वीडियो लेके आना था बट सडेली मुझे एक इतनी में लेके आऊंगे आप लोगों के लिए या फिर इसी वीडियो में थोड़ा सा बता देती हूं जो बेसिक इंफॉर्मेशन है और इसके बाद और सारे डिटेल में दूसरे वीडियो में दूँगी यह जो टॉपिक है यह जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट होने ईब्यों के लिए वीडियो को कहीं भी इंप्लुकी आप लोगों के लिए मैं आप लोगों के लिए आप लोगों के लिए यह वीडियो लेके आई हूँ तो सबसे पहले हमारा जो भी पो पूछ पर तो सबसे पहले बात कि या फो डिस्टेशन टो एह आपको कमपेशन में अप्लाई करने के लिए क्या करना है रिखना है जिस्टेशन फॉर डॉइंग कमपोटिशन है और करके और उस वाच्ट आप नहीं तॉर मैंने आप लोगों को या फिर इस विडियो के भी रिस्क्र आप क्या करना है send करना है वो message after then video को या फिर जो आपका reference photo है वो भी उस video पर लगा हुआ है उस reference photo को drawing करना है of course यह question था थार्ड question यह है कि वीडियो और photo क्या दोनों send करना है तो of course video photo दोनों चाहिए अगर वीडियो आपने नहीं send कैसी photo आप send करते हो तो आपका registration में cancel कर दूंगे cancel क्यों करूंगी क्योंकि देखिए क्या होता है कि हां मुझे reference देखके समझ में आ जाता है बट कभी कभी क्यों होत क्याता है जैसे last के competition में हुआ था कि हो सकता है कि copy हो जो वर्क हो फोटो वह copy हो या फिर दूसरा करें तो मुझे उसको दिखाने के लिए कुछ प्रूफ होना चाहिए तो वह वीडियो आप ड्रॉइंग करते टाइम आपका थोड़े ही टाइम के लिए वीडियो होना चाहि चलिए बस इतना है basic information देते हैं क्योंकि already वीडियो बड़ा हो जाएगा अब हम बढ़ते हैं कि जो हमारा जो बहुत important वीडियो लेके मैं topic लेके आई हूं basically अब उस पर हम बात करते हैं तो government of India की तरफ से एक drawing competition आया हुआ है तो मैंने सुचा कि यह information आप लोगों के साथ बह government of India की तरफ से है आपका one minute one minute एक drawing competition आया है जिसका नाम है you are प्रतिवा तो जब आप इसमें apply करने के लिए कैसे apply करना है क्या करना है सब कुछ मैं इस वीडियो में full detail देने वाली हूं तो सबसे पहले आप site open करेंगे Google Chrome में जाएंगे Google Chrome में जाने के बाद आप उसमें topic डाल देखेगा government of India ठीक है युवा प्रतिवा कि उसमें आएगा ऐसे के government of India डालेंगे तो how to participate in युवा प्रतिवा पेंटिंग टैलेंट हंट competition 2023 अभी मैं ये पूरा detail वीडियो बना के भी मैं आपको डालने वाली हूं इसी वीडियो के इंड में इसलिए वीडियो बिल्कुल स् लिगा तो ऐसे एक पेज open हो जाएगा ठीक है इस पेज में पूरा details competition का दिया हुआ है full detail है competition का how to participate in युवा प्रतिवाग पैंटिंग टैलेंट 40 देवा प्रतिवा पैंटिंग टैलेंट पॉइंट क्या है टाइम लाइन क्या है stage क्या है price क्या है mentorship क्या है everything फी क्या है तो सबसे पहले इस competition की विसेशता क्या है पॉजिब्टिव पॉइंट क्या है कि competition जो है वो registration बिल्कुल free है तो हर कोई इसमें participate कर सकता है देखिए मैं हमीशा से बोलती हूँ कि competition में participate करना चाहिए वीनर वरने के लिए हैं कि कंपर्टिशन सबसे पहले important होता है कि हम घर बेढ़कर सोचते हैं कि हम सब कुछ जानते हिं बद cate करने से हमें पता चलता प्राइज इसका बहुत ही अटक्टिव है तो प्राइज क्या है यह मैं आप लोगों को बता दूँ रोट है कि है मैं सो एभरिवन यहाँ पर राइज है प्राइज मैं आपने बतादों फ Records ठीफिकेट जो भूर्मेंट आफ इंडिया की तरब से मिले इस-च्पस तॉपी. और certificate का बहुत-बहुत importance है आपकी life में, आपके career में, यह ध्यान रखिएगा, second winner को जो है 75,000 मिलेगा plus trophy plus certificate, third winner को मिलेगा 50,000 plus trophy plus certificate, remaining जो 17 contestant हैं, उनको contestant in the physical event will be rewarded with a cash prize of inner 10,000 cash, okay, 10,000 पर 17 जो contestant होंगे, उनको मिलेगा, initial two hundred selected contestant by the middle level jury will get a digital certificate of recognition, तो यह total trophy है, अब आपको topic में बनातादू term and condition, यह सब कुछ आप open कर सकते हैं, वहाँ side पर जाके open करिए और देखिए, stage, stage in the competition है, कि क्या क्या stage है, competition के, how to participate, देखिए, how to participate में क्या करना है, कि जब आप website open करेंगे, online इसमें participate करना है, यह सबसे important है, कि आपको physically नहीं जाना है, online registration करना है, तो आप online जाके registration कर सकते हैं, topics क्या क्या है, इसमें चार category है, चारों category में कहीं से भी आप participate कर सकते हैं, जो theme है, first theme है, heritage and culture का है, second है, weller and patriotism, third है, nature and environment, and fourth है, public heroes and leaders, यह four topics है, जिस पे आपको क्या करना है, drawing करके, painting करके, और send करना है, points कुछ, point to be noted, तो आपका jpj, png, pdf, jpeg form में होना चाहिए, उसका जो format होगा, वो 2 feet का, मतलब की, one minute, one minute, sorry, 24 by 18 inch का, वो size होना चाहिए, और water, oil and acrylic paint होना चाहिए, और और भी सारे note हैं, वो आप जाके side पे एक बार check कर सकते हैं, timeline क्या है, started date है, इसका 11th में, 2023, 11 में को start हो गया था, end of the submission, 25th June, 25th June तक आप submit कर सकते हैं, तो almost आपके, आज है 27, 27 है न, 28 है, तो almost one month तक का time है, तो आप आराम से सुचिए, और 25th June तक आप submit कर सकते हैं, preliminary screening, June में ही होगा, उसका date नहीं दिया है, second level of screening, first week of July होगा, और mid of July में होगा, viewer choice round, online pooling through government की तरफ से final round, जो होगा, first week of August होगा, लंबा है, तो बहुत अच्छा खासा time भी है आप लोगों के लिए, तो आप लोग पार्टिसिपेटिस में करिए, तयारी के लिए भी time है आप लोगों के पास, और एक बहुत बड़ा region यह है कि देखिए, अप्राइज तो अच्छा मिली रहा है, registration free है, प्लस registration online है, आप लोगों को जाके नहीं करना है, online registration है, इसका link मैं description में दे दूँगी, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं, पुरा अगर कुछ नहीं समझ में आये, तो आप मेरे WhatsApp नमबर पे कोई भी question हो, कोई भी query हो, आप WhatsApp नमबर पे फ्लीज पूछ लिजेगा, WhatsApp नमबर पे नहीं पूछ सकते हैं, तो आप YouTube पे यहां पे भी comment के थूँछ सकते हैं, मैं चाहती हूं कि आप लोग इसमें participate करें, जो मेरे viewers हैं, जो मेरे subscribers हैं, यह बहुत अच्छा है, अगर आप drawing अपना carrier चाहते हैं, अगर नहीं भी चाहते हैं, तो भी मैं सब लोग के लिए चाहते हूं, कि आप सारे लोग participate इसमें करो, इसमें कुछ ऐसा criteria नहीं दिया है, सारा कुछ, एक बार मैंने देखा है, जो main main चीजें हैं, और भी बहुत सारी चीजें जो आप देखना चाहते हों, तो आप देख सकते हों, और नहीं समझ में हैं, तो आप मुझसे question पूछ सकते हों, या फिर आपके near में कोई भी होगा तो आप पूछ सकते हों, मैं करूंगी कि मुझसे question पूछिए, तो आप comment के थूँ इस यह जो वीडियो है, सबसे पहले मैं यही बोलती हूँ कि जो वीडियो है, उस वीडियो से related comment ना, उसी वीडियो में पूछा करिए, तो सबसे अचा रहता है, तो इस वीडियो पे आप comment के थूँ मुझे पूछ कुछिएगा, अगर कुछ भी नहीं समझ माता है, सबमें में problem हो रही है, कुछ problem हो रहा है, तो मैं हमेशा help करने के लिए ready हूँ, तो चलिए, अब आगे बढ़िए, आगे skip नहीं करना है, वीडियो छोड़के नहीं जाना है, मैं फटा-फट से एक round आप लोगों को पूरा details दिखा देती हूँ, so guys, यह site है, how to participate in your प्रतिभा, यह मैं topic डाल के मैंने वो search किया था, तो यह आया है, admission open, यहाँ पे apply now, आपको, एक minute, how to apply, यह दूसरा है कुछ, ठीक है, how to apply, यह है, यहाँ पे आप सर्च करिए, फिर यहाँ पे पूरे contents आपको दिये हुए हैं, और पूरे contents आपको दिये हुए हैं, यह आराम से आप लोग पढ़िएगा, यू आप प्रतिभा के नाम से आपको सर्च करना है, ठीक है, यह आपको पूरे topics दिये हैं, theme दिया हुआ है, heritage and culture, पेलर एंड, पेट्रोटियम, nature and environment, public heroes and leaders, point to be noted, जो जो important note है, submit करने के लिए वो है point, इसके बाद आपका timeline है, यहाँ दिये देखिए, यह पूरे timeline है, इसके बाद आपका है stage of competition, round one, round two, round three, round four, पूरे round four होंगे, ठीक है, and after then, यह price है, क्या-क्या price है, time and condition है, क्या-क्या आपको rules follow करने है, क्या-क्या उसमें submit करने के लिए चाहिए, यह सारा कुछ इसमें दिया हुआ है, ठीक है, मैंने आप लोगों को दिखा दिया, सब कुछ दिया हुआ है, उसमें detail में, तो आप वहाँ पे जाए, वहाँ पे देखिए, और participate करिए, ठीक है, और इससे related कोई query हो, तो पुछिएगा, हमारे competition के तुरूब कोई भी question हो, तो आप पूछ सकते हैं, चलिए, hopefully कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो बहुत-बहुत useful है, तो वीडियो को like, थमसब जरूर करिएगा, comment करिएगा, हमारे work को appreciate करिए, और अगर चैनल पने हैं, तो subscribe कर लिएचिए, हमारे चैनल का एक member बनिए, अगर आप drawing से related कोई भी question हो, तो आप यह तो कुछ, मतब drawing से related, इस तरह के बहुत सारी वीडियो लेके आने वाली हूँ, तो अगर आप drawing में interested हैं, तो चैनल पे जरूर जूड़िए, ताए कि आप लोगों को useful information मिल सके, चलिए, बाई बाई